Hello students, welcome again. तो देखिए ये आपका चैप्टर है थ्री Decimals. तो देखिए आपकी जो बुक है S Chand composite mathematics, इसका आज अपने एक्सरसाइज करने वाले हैं थ्री ए। तो देखिए क्या करना है, सबसे पहले आपको करना है एडिशंस। क्वेश्चन के अंदर सिंपली आपको ये नंबर्स गिवन है, इनका एडिशन करना है। तो एडिशन करने के लिए decimal के अंदर आपको सिर्फ एक रूल याद रखना है, decimal के नीचे decimal. तो देखिए जैसे मैंने आपको पहले अरेंज करके रखा है, decimal के नीचे decimal लिखा और नंबर के नीचे नंबर। तो यहाँ पर देखिए ये थ्री नंबर्स हैं, decimal के बाद थ्री नंबर्स हैं, यहाँ वन है और यहाँ टू है। तो इनको सबको इक्वल करने के लिए हम यहाँ पर लगाएंगे जीरो। अब देखिए zero plus zero plus three ये हो जाएगा थ्री, फाइव प्लस वन हो जाएगा six, seven plus three ten, ten plus nine nineteen, nine carry one, six plus four ten, ten plus one eleven, eleven and two thirteen point nine six three. ये आपका क्या हो गया आंसर। तो आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है, पॉइंट्स के बाद हम इसको ऐसे नहीं बोल सकते thirteen point nine hundred sixty three. इसके बाद decimal के बाद हमेशा सीधा बोला जाता है नंबर्स को thirteen point nine six three. Question number second देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर टू है, लगा दिए zero zero, nine plus two eleven, one carry one, one plus seven eight, eight plus six fourteen, fourteen and seven twenty one, one और यहाँ पर आ गई हमारी carry two, two plus eight ten, ten plus four fourteen, fourteen plus one हो गया हमारा fifteen, carry one, one plus three four, four plus four eight, eight plus four twelve. ये आपका क्या आ गया बच्चों आंसर। देखिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए टू है नंबर्स हैं, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर भी थ्री है। क्या करेंगे, जीरो लगा देंगे। Seven and eight fifteen, carry one, one plus two three, three plus four seven, seven plus one हो गया हमारा एट। नेक्स्ट देखिए थ्री प्लस टू हो गया हमारा five, five plus nine fourteen, four carry one, four one plus six seven, seven plus five twelve, two carry one, one plus one two, two plus two four. तो आपका आंसर आ गया forty two point four eight five. क्या आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर देखिए decimal के बाद कितने फाइव नंबर्स हैं, यहाँ पर फोर हैं तो जीरो लगा देंगे। अब कर देंगे इनका एडिशन। देखिए कैसे करेंगे, Four plus five nine, four plus two six, six plus two eight, eight plus six fourteen, four carry one, one plus nine ten, ten plus seven seventeen, seven carry one, one plus eight nine, nine plus two eleven, one carry one, one plus one two. तो आपका आंसर क्या आ गया, zero point two one seven four nine. Next देखते हैं, देखिए यहाँ पर सिंपली आपको फोर गिवन है तो decimal लगा के हम यहाँ पर जीरो लगा सकते हैं सिंपली। तो देखिए सब नंबर्स को इक्वल करेंगे, ये इक्वल करना, ये जीरो लगाना जरूरी नहीं है, सिर्फ इसलिए लगाया जाता है ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। तो यहाँ पर देखिए three, three plus one four, two, decimal का decimal आ जाएगा, six plus four ten plus nine nineteen, nine carry one, और ये आ गया आपका thirty nine point two four three. ये आपका क्या है आंसर। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, सब्ट्रैक्ट। अब देखिए समझने की जरूरत है आपको, क्वेश्चन में गिवन है six point four seven three from seventeen point five eight nine. From मतलब इसमें से इसको, मतलब सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को हमें माइनस करना है। हमें समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन में हमसे वो पूछ क्या रहा है। तो देखिए माइनस कर देते हैं simply, nine minus three six, eight minus seven one, five minus four one, seven minus six one one. तो आपका आंसर क्या आ गया, eleven point one one six. Next देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखिए हम लगा देंगे जीरो क्योंकि यहाँ पर कोई नंबर नहीं है। अब यहाँ से देखिए क्या करेंगे, हम लेंगे कैरी, ये हो जाएगा टेन, तो यहाँ पर बच जाएगा four, ten minus two eight. अब देखिए फोर में से एट नहीं हो सकता, तो यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, तो यहाँ से कैरी दिया फाइव, ये हो गया टेन, टेन से कैरी दिया यहाँ पर, ये हो गया टेन, और यहाँ पर बचा नाइन, ये हो जाएगा फोर्टीन और ये हो जाएगा नाइन। फोर्टीन माइनस एट आएगा हमारे पास सिक्स। यहाँ पर बचा देखिए नाइन, नाइन माइनस वन आया तो यहाँ पर हमारे पास आया एट, decimal का decimal लगा देंगे, nine minus seven two, five minus one four, तो आपका आंसर आ गया three hundred forty two point eight six eight. ये आपका क्या है आंसर। थ्री देखेंगे, देखिए जीरो लगाएंगे यहाँ पर, आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है फ्रॉम, मतलब जो सेकंड टर्म है उसमें से ही पहली टर्म को हमें माइनस करना है। तो अब यहाँ पर देखिए जीरो में से तो नहीं हो सकता, यहाँ से मैंने दे दी कैरी, ये हो गया टेन और हमारे पास ये बचा फोर, टेन में से सेवन गया, सॉरी थ्री गया तो बचा हमारे पास सेवन। अब यहाँ पर देखिए फोर में से नाइन तो नहीं जा सकता, फिर कैरी लेंगे यहाँ से तो ये बचा थ्री और यहाँ पर आ गया fourteen, fourteen minus nine five, three minus zero three, zero minus zero point लगा के decimal, मतलब zero point zero three five seven ये हमारा क्या है आंसर। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए वन में से हमको zero point three seven six इसको माइनस करना है। अब देखिए इसके बाद हम लगा देंगे decimal जीरो जीरो जीरो। अब यहाँ से देखिए कैरी देंगे, ये टेन हो जाएगा, फिर ये नाइन बचेगा, यहाँ पर कैरी दी ये नाइन बचेगा, फिर ये बचेगा टेन। टेन में से सिक्स गया फोर, नाइन में से सेवन गया टू, नाइन में से सिक्स सॉरी थ्री गया सिक्स, तो आपका आंसर आ गया zero point six two four. देखिए आपको समझने की जरूरत है, चाहे एडिशन करना हो चाहे सब्ट्रैक्शन करना है, आपको decimal के नीचे decimal रखना है। और देखिए एडिशन के अंदर सिंपली आपको जो भी नंबर्स गिवन है decimal के नीचे decimal लिखे और नंबर्स के नीचे नंबर लिखे, इनको हमें ऐड करने हैं। लेकिन सब्ट्रैक्शन के अंदर हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि किस में से किसको हमें माइनस करना है। एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि हमेशा बड़े नंबर में से ही छोटा नंबर माइनस करना है, लेकिन आपको उसमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, फ्रॉम, फ्रॉम के बाद जो नंबर गिवन है उसमें से दूसरा नंबर को हमें माइनस करना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव। अब देखिए वन पॉइंट वन में से इसको माइनस करना है, तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, सबसे पहले अपने जीरो लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए कैरी देंगे, देखिए ये हो जाएगा टेन, यहाँ पर बचेगा जीरो, फिर यहाँ पर नाइन और यहाँ पर हो जाएगा ten. Ten minus one nine, nine minus one eight, यहाँ पर जीरो बचा था, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया one point zero eight nine हमारा क्या है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। इसके अंदर देखिए क्या है, सिंप्लीफाई। आपको सिंप्लीफाई करना है तो सबसे पहले देखिए आपको ये दिख रही है एडिशन की टर्म, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, इनको हमें कर लेंगे, हम इसको प्लस पहले ऐड कर देंगे सेवन फोर सिक्स। अब देखिए जो आंसर आया उसमें से हम फाइव पॉइंट टू को क्या कर देंगे माइनस, फाइव का फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने गलती कर दी कि पॉइंट के नीचे पॉइंट नहीं लिखा, तो ऐसे करते ही जो आपका आंसर है वो क्या हो जाएगा गलत। तो हमें क्या करना है six point four seven five, five point two zero zero, five seven, four में से टू गया तो टू, तो आपका आंसर आ गया one point two seven five. तो देखिए decimal खिसकते ही जो आपका आंसर है वो क्या हो जाएगा गलत। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे, सिंपली बिल्कुल ऐसे ही। अब यहाँ पर देखिए ये प्लस की है दो और ये दो क्या है माइनस की, तो पहले प्लस वालों को ऐड कर लेंगे और माइनस वालों को ऐड कर लेंगे। यहाँ पर देखिए ये क्या आ जाएगा सिक्स सिक्स नाइन, तो हमारे पास आ गया fifteen point nine six six, ये तो आ गया प्लस का। और इनको देखिए six zero carry one five one six six and two eight, ये आ गया माइनस का। अब इसमें से इस टर्म को हम कर देंगे minus eight point zero six zero.
सिक्स, सिक्स में से सिक्स गया जीरो, नाइन में से जीरो गया नाइन, फिफ्टीन में से एट गया तो हमारे पास बचा सेवन। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, सेवन पॉइंट नाइन जीरो सिक्स। ये हमारा क्या है आंसर। इसका ही देखिए थर्ड पार्ट, यहाँ पर ये देखिए ये तीनों ही तीनों क्या है माइनस के और एक हंड्रेड क्या है प्लस का, तो माइनस वालों को ऐड कर लेंगे nine, seven and eight fifteen, five carry one, six and six twelve, twelve plus one thirteen carry one, one plus two three, three plus three six and one seven, three and two five. तो यहाँ पर देखिए fifty seven point three three five nine, इसको माइनस करेंगे हम हंड्रेड में से। अब एक चीज़ का ध्यान रखना है हमेशा, decimal का थ्री थ्री फाइव नाइन, तो यहाँ पे क्या करते रहेंगे जीरो, कैरी फॉरवर्ड करते रहेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ पर नाइन बच जाएगा, नाइन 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 और यहाँ पर आ जाएगा टेन, टेन में से नाइन गया वन, नाइन में से फाइव गया फोर, नाइन में से थ्री गया सिक्स, नाइन में से थ्री गया सिक्स, नाइन में से नाइन गया जीरो एंड नाइन में से फाइव गया फोर। तो आपका आंसर क्या आ गया? तो यहाँ पर देखिए अगर ये फिफ्टी नाइन होता तो आपका आंसर क्या आता फोर्टी टू, लेकिन यहाँ पर हमारे पास फिफ्टी सेवन है तो सेवन रखेंगे तो नाइन में से सेवन गया तो टू, तो आंसर आ गया forty two point six six four one. तो देखिए इजी आराम से करना है, जितनी जल्दबाजी करेंगे गलती होने के चांसेस इसमें ज़्यादा रहेंगे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब क्वेश्चन को समझिए, ये लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है। सब्ट्रैक्ट द डिफरेंस ऑफ, मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको सब्ट्रैक्ट करना है, sum of the this this, मतलब इन दोनों के सम में से इन दोनों का डिफरेंस, डिफरेंस मतलब माइनस, मतलब फिफ्टी थ्री में से इसको माइनस करेंगे और इन दोनों को सम करेंगे, जो आएगा उसको माइनस करेंगे। चलिए करते हैं। देखिए नाइन, तो यहाँ पर एट कैरी हो जाएगी, ये टेन और ये आ जाएगा टेन, टेन में से फाइव गया फाइव, नाइन में से सेवन गया टू, एट में से एट गया जीरो, थ्री में से थ्री गया जीरो और ये आ गया वन, मतलब टेन पॉइंट जीरो टू फाइव। इनको ऐड कर देते हैं, zero carry one, six six thirty one. अब देखिए ये है हमारे पास। अब इन दोनों का डिफरेंस क्या है ten point zero two five और इन दोनों का सम क्या है thirty one point six six zero three. इनमें से हमें इसको माइनस करना है, it means decimal के नीचे decimal रखेंगे, नंबर नहीं है तो जीरो लगाएंगे। थ्री में से जीरो गया थ्री, यहाँ पर कैरी दी तो टेन, टेन में से और यहाँ पर बचा फाइव, टेन में से फाइव गया तो फाइव, फाइव में से टू गया थ्री, सिक्स में से जीरो गया सिक्स, और यहाँ पर देखिए वन एंड टू, जो आपका आंसर आ गया twenty one point six three five three आपका क्या है आंसर। तो बच्चों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ सीखने को मिला होगा, आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.